Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हमने स्टार्ट किया है cell biology and biotechnology from SSC class 10 science 2 chapter number 8। आज देखेंगे इसका Lecture 2 जिसमें बात करेंगे uses of stem cell. Lecture 1 में हमने देखा स्टेम सेल क्या होते हैं, कहाँ होते हैं, क्या करते हैं। अब देखेंगे इनको हम ट्रीटमेंट में किस तरह यूज कर सकते हैं। एंड दूसरी बात, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, हम देखेंगे Organ transplantation क्या होता है, कब होता है, कहाँ होता है, ये सब आपको बताऊंगा। If you are new to the channel, SUBSCRIBE करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक भी करना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, uses of stem cell. देखो, स्टेम सेल से एक थेरेपी की जाती है जिसको हम बोलते हैं regenerative therapy, also called as cell therapy. ठीक है, क्या बोलेंगे? Regenerative therapy और सेल थेरेपी। इसमें करना क्या है? Stem cells are used to replace the dead cells. मान लो कि आपके बॉडी में कोई ऑर्गन है या फिर उसका कोई टिश्यू है या सेल है जो डैमेज हो गया है, डेड हो गया, इनएक्टिव हो गया है, काम कर रहा नहीं है, तो उस डेड सेल को हम रिप्लेस करेंगे with the help of stem cell. Concept काफी सिंपल है लेकिन प्रैक्टिकली इतना ज्यादा इजी नहीं है। बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं इसमें, एग्जांपल लेके बात करेंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं डायबिटीज की। डायबिटीज क्या होता है सबको पता है ना, सबने सुना होगा। आपके ब्लड का जो शुगर होता है, ग्लूकोज का जो लेवल होता है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है एंड ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाएगा तो बॉडी में बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। इसको हम डायबिटीज बोलते हैं। लेकिन ये होता क्यों है? देखो, अपने बॉडी में एक ऑर्गन है जिसको बोलते हैं पैनक्रियास। ये पैनक्रियास आपके स्टमक के पीछे होता है। अब इसका पहला काम है डाइजेशन। ये हमें डाइजेशन में हेल्प करता है, पैनक्रियाटिक जूस प्रोड्यूस करता है। लेकिन एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज करता है ये, पैनक्रियास के अंदर कुछ स्पेशल टाइप के सेल होते हैं। ये जो बीच में आपको थोड़े ग्रे ग्रे जैसे दिख रहे हैं ना, इनको बोलते हैं बीटा सेल्स। बीटा सेल्स, ये बीटा सेल्स इंसुलिन प्रोड्यूस करते हैं। इंसुलिन एक हार्मोन है, हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है ये। इंसुलिन जो हार्मोन है वो क्या करता है, आपके ब्लड में जो शुगर है उसको वो कंट्रोल में रखता है, करेक्ट। अब मान लीजिए कि ये जो बीटा सेल्स हैं वो डैमेज हो गए हैं, डेड हो गए हैं, इनएक्टिव हो गए हैं, काम कर रहे नहीं है, तो ऐसे टाइम पे इंसुलिन का production will go down and अगर इंसुलिन नहीं होगा तो आपके ब्लड का शुगर बढ़ेगा एंड ब्लड का शुगर बढ़ेगा तो आपको क्या होगा, डायबिटीज होगा। मानते हो? तो ऐसे टाइम पर हम क्या कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। मान लो कि कटोरी में मैंने लिए हैं स्टेम सेल, कटोरी नहीं है, पेट्री डिश है। अब एक बात बता देता हूं, ये जो कंसेप्ट आपको मैं ये जो प्रोसेस बताऊंगा वो सुनने में काफी अच्छी लगती है, काफी इंटरेस्टिंग लगती है, लेकिन प्रैक्टिकली उतनी ज्यादा अब तक यूज नहीं की गई है, because उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, बहुत सारी डिफिकल्टीज आती हैं। एनिमल्स में ये ट्राई किया हुआ है एंड सक्सेसफुली हुआ भी है। ह्यूमंस में उतना ज्यादा अब तक नहीं देखा गया है, लेकिन रिसर्च चल रही है, कोशिश जारी है। ठीक है, तो प्रोसेस समझो। पेट्री डिश में क्या लेकर रखा है हमने? स्टेम सेल। अब इन stem cells को मैं कुछ बायोकेमिकल स्टिम्युलस दूंगा, मतलब सिंपल भाषा में stem cells के ऊपर कुछ केमिकल्स रिलीज करूंगा एंड इन stem cells को मैं ट्रांसफॉर्म करूंगा into beta cells, the cells that produce insulin. ठीक है, बीटा सेल्स हमने लेबोरेटरी में बनाए, फिर वो बीटा सेल्स हम क्या करेंगे, पैनक्रियास के अंदर ट्रांसप्लांट कर देंगे। फिर ये बीटा सेल्स वापस इंसुलिन बनाने लगेंगे एंड वो बंदा वापस डायबिटीज से क्योर हो सकता है। कंसेप्ट काफी ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, लेकिन उतना ज्यादा अब तक ह्यूमंस में किया गया नहीं है, काफी ज्यादा डिफिकल्ट है, रिसर्च चल रही है। कूल। तो सेकंड एग्जांपल लेते हैं। देखिए, बीमारी का नाम है मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, सिंपल भाषा में हार्ट अटैक। हार्ट अटैक इसमें क्या होता है, हार्ट अपने मसल्स को ब्लड नहीं दे पाता। हार्ट अपने मसल्स को ब्लड नहीं दे पाता मतलब क्या? डायग्राम में देखो, हार्ट के ऊपर आपको एक आर्टरी दिख रही है, सर्कल के अंदर देखो बड़ी सी एक आर्टरी दिख रही है। इस आर्टरी को बोलते हैं coronary artery, coronary artery. And इस कोरोनरी आर्टरी का काम है हार्ट के मसल को ब्लड पहुंचाना। अब मान लो कोरोनरी आर्टरी के अंदर आ गया कुछ ब्लॉक एंड ब्लड पास हो पा रहा नहीं है, तो हार्ट का जो मसल है उसको कार्डियक मसल बोलते हैं ना, कार्डियक मसल को ब्लड नहीं पहुंचेगा तो वो कार्डियक मसल पंप नहीं कर पाएगा, काम करना बंद कर देगा। एंड अगर तुम्हारा हार्ट पंप करना बंद कर दे, उसको ही हम क्या बोलते हैं, हार्ट अटैक बोलते हैं। मुद्दा समझ में आया हार्ट अटैक क्यों आता है? कोरोनरी आर्टरी के अंदर आ जाता है ब्लॉक, हार्ट के मसल को ब्लड मिलता नहीं है एंड वो काम करता नहीं है, हार्ट का मसल डेड हो जाएगा। अब मान लो कि ट्रीटमेंट करके, सर्जरी करके हमने आर्टरी के अंदर का ब्लॉक हटा दिया, ब्लॉक को निकाल दिया, ठीक है। अब हार्ट वापस काम कर रहा है, बट जो मसल डेड हो गया है, डैमेज हो गया है, वो वापस रीजनरेट होता नहीं है। तो ऐसे टाइम पर अगर हम stem cells को एक इंजेक्शन में भर के हमारे ब्लड में रिलीज कर दें, ध्यान से सुनना, तो वो स्टेम सेल ब्लड से पास होते हुए जाएंगे आपके हार्ट में एंड जो मसल्स डैमेज हो गए हैं उनको वो लोग रिप्लेस करेंगे, वापस रीजनरेट करने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये भी काफी सारे पेशेंट्स में पॉजिटिव रिजल्ट्स दिखाता है एंड कुछ पेशेंट्स में नहीं दिखाता है। यहां पर भी कोशिश जारी है, रिसर्च जारी है, उतना ज्यादा ह्यूमंस में सक्सेसफुली किया गया नहीं है।
कूल है? दो बीमारी समझा। थर्ड बीमारी, बीमारी का नाम है Alzheimer's disease. Alzheimer's disease, it is a degenerative disorder of the brain. आपके ब्रेन के जो न्यूरॉन्स होते हैं ना, सिंपल भाषा में, वो न्यूरॉन्स मरने लगते हैं, डेड होने लगते हैं, डैमेज होने लगते हैं। सबसे पहले जो न्यूरॉन्स आपके शॉर्ट टर्म मेमोरी को कंट्रोल करते हैं, ठीक है, शॉर्ट टर्म मेमोरी, सबसे पहले वो न्यूरॉन्स मरने लगते हैं। तो जो बंदा होगा, जो इंसान होगा, उसने कल रात को क्या खाया था, सुबह क्या किया था, ये सारी छोटी छोटी चीजें भूलने लगेगा। शॉर्ट टर्म मेमोरी उसकी खत्म होने लगेगी। फिर धीरे धीरे और न्यूरॉन्स मरने लगेंगे। जो डीप मेमोरी होती है हमारी, पुरानी मेमोरीज, स्ट्रांग वाली मेमोरीज, वो भी डैमेज होने लगती है। तो वो बंदा अपने आसपास के लोगों को भूल जाएगा, उनके नाम, उनके चेहरे, अपने घर का एड्रेस, घर का रास्ता, ये सारी चीज़ें भूलने लगेगा। एक पॉइंट पे वो बंदा खुद को भी भूल जाएगा। एंड अल्टीमेटली उसके बॉडी के सिस्टम्स जो हैं, ऑर्गन्स जो है, वो भी फेल होंगे and which will ultimately lead to death. मुद्दा समझा? तो क्या हम यहां पर stem cells को यूज करके, अगर हम stem cells को बॉडी में रिलीज करें और वो stem cells जाते हैं तुम्हारे ब्रेन में, तो जो न्यूरॉन्स डेड हुए हैं, डैमेज हुए हैं, क्या हम उनको रीजनरेट कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं यूजिंग stem cells? इसके पीछे भी रिसर्च जारी है, कोशिश जारी है, ठीक है। एनिमल्स में ये सक्सेसफुली थोड़ा-थोड़ा किया गया है, ह्यूमंस में उतना ज्यादा अब तक सक्सेसफुली नहीं हुआ है, ठीक है। कूल। अगली बीमारी, आखिरी बीमारी, चलो, पार्किंसंस डिजीज। पार्किंसंस भी क्या है? It is again a degenerative disorder of the brain. Brains के न्यूरॉन डेड होने लगते हैं। लेकिन यहां पे क्या होता है ना, बताता हूं आपको। इसके साथ मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है, मेरे दादाजी को हुई थी, तो मैंने फर्स्ट हैंड देखा है क्या-क्या चेंजेस आते हैं बॉडी के अंदर। देखो, आपके ब्रेन में कुछ न्यूरॉन्स होते हैं जो एक केमिकल प्रोड्यूस करते हैं। उस केमिकल का नाम है डोपामाइन। डोपामाइन, ये डोपामाइन क्या करता है ना, it is very very important for body movements. चलना, हाथ उठाना, पैर उठाना, लिखना, डांस करना, तो ये सारी जो मूवमेंट्स हैं उसके लिए मुझे क्या चाहिए, मुझे डोपामाइन चाहिए। अब मान लो कि वो जो न्यूरॉन्स डोपामाइन बनाते हैं वो डैमेज हो रहे हैं, डेड हो रहे हैं, मर रहे हैं, तो डोपामाइन का प्रोडक्शन कम हो जाएगा। डोपामाइन अगर नहीं होगा तो मेरी बॉडी का मूवमेंट्स भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो सबसे पहला सिम्टम क्या होगा, ट्रेमर्स, हाथ कांपने लगेगा। आप किसी चीज को उठाने जाओगे तो वो चीज आप बराबर से उठा नहीं पाओगे, उसको हाथ, आपका हाथ कांपते रहेगा और वो गिर जाएगी। फिर धीरे धीरे वो बंदा चल नहीं पाएगा, कंप्लीटली बेड पर आ जाएगा। फिर धीरे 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 उसके बॉडी के ऑर्गन्स, बॉडी के सिस्टम्स भी शट डाउन होने लगेंगे, which will ultimately lead to death.
तो इसमें भी हम stem cells को यूज कर सकते हैं। किस तरह यूज करेंगे? देखिए, stem cells को हम ट्रांसफॉर्म करेंगे लैबोरेटरी में into neurons that can produce dopamine, and फिर उन न्यूरॉन्स को लेकर अगर हम हमारे ब्रेन में ट्रांसप्लांट करें तो वापस डोपामाइन प्रोड्यूस होने लगेगा एंड वो बंदा जो है वो वापस चलने फिरने लग सकता है। इसमें भी कुछ सक्सेस हमें मिली है, कुछ सक्सेस मिली नहीं है। रिसर्च जारी है, कोशिश जारी है। यहां तक कि I hope आपको कहानी समझ में आ गई है। तो चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। Regenerative therapy को यूज करके हम blood cells भी बना सकते हैं। कौन से cells? Blood cell, red blood cell, white blood cell, platelets. याद करना वो दिन Lecture 1 में जब मैंने आपको बताया था, हमारा जो थाई बोन है, हिप बोन है, उसके अंदर एक फ्लूइड होता है, जेली लाइक मटेरियल होता है, रेड बोन मैरो, एंड उसमें होते हैं काफी सारे स्टेम सेल जो ब्लड बनाते हैं। बोन मैरो के स्टेम सेल क्या बनाते हैं? ब्लड बनाते हैं। अब इमेजिन करो, अगर मेरा जो स्टेम सेल है बोन मैरो का, वो बराबर काम कर रहा नहीं है एंड ब्लड बराबर से बन रहा नहीं है, टचवुड अभी तो बराबर काम कर रहा है, लेकिन अगर मेरा स्टेम सेल काम ना करे एंड ब्लड बने नहीं, तो मुझे बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं। तो ऐसे टाइम पर मेरे किसी रिलेटिव का, मेरे पेरेंट्स का, मेरे किसी भाई बहन का, या फिर किसी मैचिंग डोनर का बोन मैरो लेकर, थोड़ा सा बोन मैरो उनका लेकर मेरे बोन के अंदर ट्रांसप्लांट किया जाए, तो मेरे अंदर नया स्टेम सेल आ जाएगा एंड अब वो नॉर्मली ब्लड प्रोड्यूस करेगा एंड मेरी जो बीमारी है वो क्योर हो सकती है। कंसेप्ट समझ रहे हो, कहानी समझ रहे हो? इसको बोलते हैं बोन मैरो ट्रांसप्लांट एंड ये बहुत ही ज्यादा पॉपुलरली किया जाता है, काफी सारी बीमारियों को क्योर, क्योर करने के लिए यूज किया जाता है। Let us understand with an example. ठीक है, मान लो कि ये बोन मैरो के स्टेम सेल हैं, इनको यूज करके हम एनीमिया को क्योर कर सकते हैं। What is anaemia? खून की कमी। किसकी कमी? खून की कमी। देखो लेफ्ट वाला जो डायग्राम है उसमें आपको काफी सारे रेड ब्लड सेल दिख रहे हैं, वो नॉर्मल कंडीशन है, लेकिन जो राइट वाला डायग्राम है उसमें रेड blood cells कम हो गए हैं, इसको हम बोलते हैं अनीमिया। ऐसे टाइम पर अगर बोन मैरो ट्रांसप्लांट किया जाए तो वो जो नया स्टेम सेल है वो वापस नॉर्मली ब्लड प्रोड्यूस करेगा एंड मेरा अनीमिया क्योर हो सकता है। करेक्ट। दूसरी बीमारी, इसको बोलते हैं थैलेसीमिया। क्या बोलेंगे? थैलेसीमिया। अब लेफ्ट वाला इमेज देखो, वो नॉर्मल है, राइट वाला जो इमेज है, डायग्राम है, उसमें आपको दिख रहा है रेड blood cells का शेप थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो गया है, चेंज हो गया है। अब इसमें क्या होता है ना, आपके रेड ब्लड सेल में हीमोग्लोबिन बराबर से बनता नहीं है, आपको पता है हीमोग्लोबिन क्या करता है? It is responsible to carry, to transport oxygen. तो अगर हीमोग्लोबिन बराबर से नहीं बना तो आपके बॉडी के सेल्स को ऑक्सीजन बराबर मिलेगा नहीं, एंड आपके रेड ब्लड सेल का शेप भी थोड़ा चेंज हो जाता है। तो ऐसे टाइम पर अगर मैं बोन मैरो ट्रांसप्लांट करवाऊं, नया स्टेम सेल अगर मेरे अंदर आ जाए तो वो बराबर ब्लड बनाएगा एंड मेरा थैलेसीमिया क्योर किया जा सकता है। कूल है। एक और बीमारी है हमारे पास, ल्यूकीमिया। लेफ्ट वाला इमेज देखो, रेड ब्लड सेल बहुत सारे हैं लेकिन व्हाइट ब्लड सेल जो पर्पल जैसा दिख रहा है ना वो कम है। ये नॉर्मल कंडीशन है। नॉर्मली हमारे अंदर रेड ब्लड सेल हमेशा ज्यादा होते हैं, व्हाइट ब्लड सेल बहुत कम होते हैं। लेकिन राइट वाला इमेज देखो, व्हाइट ब्लड सेल्स की क्वांटिटी हद से ज्यादा बढ़ चुकी है, बहुत सारे हो गए हैं। इसको हम बोलते हैं ब्लड कैंसर और leukaemia. So what happens in blood cancer? क्या हो रहा है यहां पे? व्हाइट ब्लड सेल्स हद से ज्यादा बढ़ चुके हैं। तो ऐसे टाइम पर करना क्या है? सबसे पहले केमोथेरेपी एंड रेडिएशन थेरेपी को यूज करके आपके बोन मैरो को कंप्लीटली खत्म किया जाता है, डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। सबसे पहले क्या किया? आपके बोन मैरो को खत्म कर दिया, फिर बोन मैरो ट्रांसप्लांट किया, तो जो नया स्टेम सेल आया है वो वापस ब्लड नॉर्मली बनाएगा एंड हमारा ल्यूकीमिया भी क्योर हो सकता है। तो ये हुआ bone marrow transplantation for anaemia, thalassaemia and leukaemia. यहां तक समझा? तो एक आखिरी बात बताता हूं, Organ transplantation, मान लो कि आपका कोई ऑर्गन फेल हो रहा है सच एज किडनी और लिवर। किडनी या लिवर के अंदर का कोई टिश्यू या कोई सेल डैमेज हो गया एंड बराबर काम कर रहा नहीं है, तो ऐसे टाइम पर हम स्टेम सेल को यूज करके किडनी का टिश्यू बना सकते हैं, स्टेम सेल को यूज करके लिवर का टिश्यू, लिवर का सेल्स बना सकते हैं एंड उनको हम ट्रांसप्लांट कर सकते हैं बॉडी के अंदर। कंसेप्ट बहुत अच्छा है, सुनने के लिए अच्छा लगता है, लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है, अब तक नहीं है। शायद आने वाले समय में हम ये कर पाएं, शायद पूरी किडनी भी बना पाएं, शायद पूरा लिवर भी बना पाएं, लेकिन अब तक ये उतना ज्यादा सक्सेसफुली नहीं हुआ है। ठीक है, बट क्या कर सकते हैं? इन प्रिंसिपल डैमेज टिश्यू जो है it can be produced in the laboratory with the help of stem cell and उस टिश्यू को ट्रांसप्लांट किया जा सकता है बॉडी के अंदर। ठीक है, कंसेप्ट है, प्रिंसिपल है, अब तक उतना ज्यादा नहीं हुआ है। यहां तक की बात समझ में आ गई? तो देखो फटाफट अपन रिवाइज कर लेते हैं हमने क्या पढ़ा। Uses of stem cell, एक तो होता है Regenerative therapy, कहां यूज कर सकते हैं? डायबिटीज के लिए, myocardial infarction, Alzheimer's disease and Parkinson disease. We can also create blood cells for बीमारी such as anaemia, thalassaemia, leukaemia, correct है। एंड Organ transplantation में क्या बोला है? In case of failure of organs such as kidney और liver, damage tissue can be produced and transplanted in the body.
इतनी सी बात है, ये अच्छे से पढ़ लो, एग्जाम में आ सकता है, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लो। एंड अगर यहां तक समझ में आया तो चलिए थोड़ा आगे चलते हैं। तो यहां पर बच्चों आपके टेक्स्ट बुक में एक बड़े से पेज पर एक बड़ा सा पैराग्राफ दिया है जिसकी हेडिंग है Organ transplantation. क्या होता है आइए समझते हैं। देखो, various organs in the human body such as तुम्हारा ब्रेन है, तुम्हारा हार्ट है, लिवर है, किडनी है, लंग्स है, इंटेस्टाइन है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये सारी चीजें डैमेज हो सकती हैं। These organs can become less efficient, मतलब ये ऑर्गन बराबर काम नहीं करेंगे, या फिर they can become completely functionless, ये ऑर्गन्स पूरी तरह काम करना बंद कर देंगे। क्यों? Due to reasons such as ageing, बुढ़ापे में जैसे आपकी उम्र होगी आपके ऑर्गन्स की भी उम्र हो रही है तो वो बराबर काम करने बंद कर देंगे। फिर इन्फेक्शन, किसी इन्फेक्शन से भी कोई ऑर्गन कंप्लीटली डैमेज हो सकता है, खराब हो सकता है। फिर कोई दूसरा डिसऑर्डर है, कोई दूसरी बीमारी है जिसके वजह से ऑर्गन डैमेज हो गया है, या फिर कोई एक्सीडेंट है, कोई इंजरी हुई है, ब्लड लॉस हो गया, बहुत सारा ब्लड निकल गया बॉडी से, तो because of that भी आपके ऑर्गन्स डैमेज हो सकते हैं। अब मान लो एक एग्जांपल देता हूं, एक बंदा है जिसकी दोनों किडनी, दोनों किडनी पीछे होते हैं यहां पे, दोनों किडनी डैमेज हो गई है, तो उस बंदे को हॉस्पिटल के कंटिन्यूअस चक्कर मारने पड़ेंगे फॉर डायलिसिस। जब तक उस बंदे को नया किडनी नहीं मिलता उसकी लाइफ बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाएगी, मानते हो? तो अगर if that person gets the necessary organ, उसकी लाइफ कैन बी सेव्ड, उसकी जिंदगी बचा सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि एक बंदा अपने मरने के बाद, अपने डेथ के बाद अगर अपनी बॉडी डोनेट करता है तो 50 लोगों की जिंदगियां बचाई जा सकती हैं, ऐसा बोलते हैं, लेकिन नॉट ऑलवेज पॉसिबल। देखो किस तरह डेथ हुई है, कब डेथ हुई है, कौन से एज पर, ये सब भी मैटर करता है। लेकिन ऐसा बोलते हैं कि 50 लोगों की जिंदगी बचाई जा सकती है बाय ऑर्गन डोनेशन। अच्छा, फिर ये लोग ने क्या बोला है, every person has a pair of kidney. अब हम सबके पास कितनी किडनी है? दो है। एंड किडनी का काम क्या है? एक्सक्रीशन। आपके ब्लड के अंदर जो भी कचरा है, यूरिया, यूरिक एसिड, अमोनिया, उस कचरे को क्लीन करना आपकी किडनी का काम है। एंड ये एक्सक्रीशन का प्रोसेस एक किडनी से भी हो सकता है, ठीक है ना। तो हम एक किडनी, अगर मेरे पास एक ही किडनी है तो भी मैं जिंदा रह सकता हूं। मान लो कि मेरे किसी रिलेटिव को, मेरे किसी दोस्त को, मेरे भाई बहन को या फिर मेरे माँ बाप को, किसी को भी अगर किडनी की जरूरत पड़ती है एंड अगर मैं मैच हो रहा हूं, मेरा किडनी उनके साथ अगर मैच हो रहा है, तो मैं अपना एक किडनी डोनेट कर सकता हूं। सिंपल है, मेक सेंस। एंड एक और बात, देखो, बहुत लोग अपनी स्किन भी डोनेट कर सकते हैं। Skin from certain parts of the body can also be donated. जो बर्न विक्टिम्स होते हैं, जिनकी स्किन जल चुकी है, या फिर एसिड अटैक विक्टिम्स होते हैं, तो उनको स्किन, हम हमारी स्किन उनको दे सकते हैं, डोनेट कर सकते हैं। देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है, स्किन को एक मशीन होती है, उससे स्किन का एक पतला सा लेयर निकाला जाता है एंड उस पतले लेयर को डोनेट किया जा सकता है for transplantation, like this, right. And transplant करते वक्त काफी सारी चीजों के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा हमें। सबसे पहला, factors such as blood group of the donor and recipient. Donor कौन है? जो ऑर्गन देने वाला है। रेसिपिएंट कौन है? जो ऑर्गन लेने वाला है। तो उन दोनों का, डोनर का एंड रेसिपिएंट का ब्लड ग्रुप मैच होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, age of the donor and the recipient. Donor and recipient की एज भी मैटर करेगी, राइट। एंड तीसरी बात, diseases and disorders of the donor and recipient. Donor या रेसिपिएंट को कोई बीमारी, कोई डिसऑर्डर, कोई इंफेक्शन तो है या नहीं है, ये भी हमें चेक करना पड़ेगा बिफोर transplantation. नहीं तो जो ऑर्गन हमने ट्रांसप्लांट किया है वो वापस इन्फेक्ट हो सकता है, right. Am I making sense? समझ रहा है ना? So all of these factors, blood group, age and disease and disorders, they need to be paid attention to, correct. And एक आखिरी बात, जब एक बंदा जिंदा है तो वो कौन से ऑर्गन डोनेट कर सकता है? अपने बाल डोनेट कर सकता है, स्किन डोनेट कर सकता है, एक किडनी डोनेट कर सकता है, लिवर का एक पार्ट छोटा सा डोनेट कर सकता है, लंग्स जो हैं, फेफड़े, उसका भी एक पार्ट डोनेट कर सकता है। लेकिन इसके अलावा ये बंदा ब्लड डोनेट कर सकता है, चलो, लेकिन उसके अलावा और ऑर्गन्स डोनेट नहीं कर सकता। Other organs can not be donated during life time. लेकिन मरने के बाद, आफ्टर डेथ, लिवर है, हार्ट है, आईज है, जितने सारे ऑर्गन्स हैं, अगर किसी को हेल्प होती होगी तो वो सारे ऑर्गन्स डोनेट किए जा सकते हैं। All the organs can be donated after death. यहां तक बात समझ में आ गई पक्का? तो बच्चों यहां तक हमने सारी कहानी पढ़ ली, तो अब इसके ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व कर लेते हैं। देखिए सबसे पहला सवाल, the property of stem cell is called as. Stem cells के पास कौन सी एबिलिटी होती है, कौन सा पोटेंशियल होता है? The potential to develop into many types of cell, क्या बोलते हैं उसको? प्लूरीपोटेंसी। प्लूरी मतलब मेनी, पोटेंसी मतलब पोटेंशियल, ये मैंने आपको लेक्चर वन में बताया था। दूसरा सवाल, the disease related with the synthesis of insulin. अगर इंसुलिन का प्रोडक्शन कम हो जाता है, बीटा सेल्स अगर डैमेज हो जाते हैं, तो कौन सी बीमारी होती है? डायबिटीज, हमने अभी बात की है इसके बारे में। तीसरा सवाल, define the following terms, stem cell and tissue. Stem cell का डेफिनेशन टेक्स्ट बुक में ढूंढना मिल जाएगा, फिर भी आपको मैं यहां पर बता देता हूं। Special type of cells which can develop और which can give rise to many other types of cell.
थोड़ा फटाफट बोल दिया ना, रिवाइंड करके वापस सुन के लिख लेना, ठीक है। टिश्यू का डेफिनेशन लिख दो। A group of cells having the same origin, same structure and same function is called as a tissue. ये भी हमने Lecture 1 में देखा है, इजी है। फिर ऐसे टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में 100% आ सकता है, बहुत अच्छे से देख लेना ये वाला। देखो क्या पूछा है, complete the paragraph by choosing the appropriate word given in the bracket. कौन से वर्ड दिए हुए हैं? Degenerated, red bone marrow, adipose connective tissue, blastocyst, umbilical cord, differentiation tissue, organ, ये सब दिया हुआ है। अब हम हमारा पैराग्राफ पढ़ते हैं। Dash of stem cells can form various tissues in the body. Stem cells कौन से प्रोसेस से अलग-अलग टाइप के टिश्यूज बनाते हैं, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? पढ़ा है ना हमने, डिफरेंशिएशन। स्टेम सेल जब चेंज होकर, ट्रांसफॉर्म होकर दूसरा, दूसरे टाइप का सेल बनते हैं, तो उस ट्रांसफॉर्मेशन को क्या बोलते हैं? डिफरेंशिएशन। करेक्ट है। दूसरा, stem cells are present in the dash by which the foetus is joined to the mother. बच्चा और मम्मी के बीच में वो ट्यूब होती है ना कनेक्शन वाली, उस ट्यूब को क्या बोलते हैं? Umbilical cord. अम्बिलिकल कॉर्ड में होता है cord blood and cord blood में होते हैं स्टेम सेल, ये हमने पढ़ा है। फिर stem cells are also present in the dash stage of embryonic development. अब इसके बारे में हमने Lecture 1 में बात की थी, लेकिन आपको वो नाम मैंने नहीं बताया था। जो बॉल ऑफ सेल्स होता है ना, मास ऑफ सेल्स, जिसको हमने एम्ब्रियो बोला था, उसको एक्चुअली ब्लास्टोसिस्ट बोलते हैं। एम्ब्रियो तो बोलते ही हैं, लेकिन अगर आप एकदम स्पेसिफिक बात करोगे ना, तो उस बॉल ऑफ सेल को ब्लास्टोसिस्ट बोला जाता है। एंड उसके अंदर क्या होते हैं? स्टेम सेल होते हैं, ठीक है। फिर stem cells are present in dash and dash of adult human being. हमारे अंदर स्टेम सेल कहां पर हैं? सबसे पहले तो red bone marrow, and option में दूसरा देखो क्या दिया है, एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू। आपका जो चर्बी है, आपका जो फैट है, उसमें भी स्टेम सेल प्रेजेंट होते हैं। फिर क्या पूछा है, it has become possible to produce different types of tissues and dash part of any organ with the help of these stem cell. Degenerated part, किसी ऑर्गन का डैमेज्ड पार्ट है, डीजनरेटेड पार्ट है, उसको भी हम स्टेम सेल से क्रिएट कर सकते हैं। अभी तक उतना ज्यादा सक्सेसफुली नहीं किया गया है, लेकिन आने वाले समय में किया जा पाएगा, ठीक है। फिर question 5, give reason some of the organs in the human body are very very valuable, most valuable. इसका आंसर अब भी हमने जो Organ transplantation का, ऑर्गन डोनेशन का पूरा कंसेप्ट पढ़ा, उसके ऊपर ही बेस्ड है। देखो क्या बोला है, various organs in the human body can become less efficient और कंप्लीटली फंक्शनलेस, खराब हो सकते हैं, काम करना बंद कर सकते हैं due to ageing, accident, infection, disorder etcetera.
Life of such people can become very difficult, miserable, uncomfortable. उनकी जिंदगी खराब हो सकती है, मर भी सकते हैं, fatality may also occur. Second point. फिर क्या बोला है, अगर कोई पर्सन मरता है, हम्म, अगर किसी बंदे की डेथ होती है तो उसके जो ऑर्गन्स हैं वो थोड़े टाइम तक फंक्शनल रहते हैं, एक्टिव रहते हैं। अगर उनको निकाल करके बराबर स्टोर किया जाए, they can be used for transplantation. तो देखो थर्ड पॉइंट में क्या बोला है, many organs in the human body remain functional, active for certain period of time, थोड़े टाइम के लिए, even after death, and such organs can be used for transplantation on donation. उनको ट्रांसप्लांट किया जा सकता है। एंड that is why आपके बॉडी के organs, heart, kidney, eyes, liver, heart valves. Heart valves क्या होते हैं पता है? हार्ट के अंदर ना चार चेंबर होते हैं पता है, दो एट्रियम होते हैं, दो वेंट्रिकल्स होते हैं। एट्रियम एंड वेंट्रिकल के बीच में ना ऐसा फ्लैप होता है, उसको वाल्व्स बोलते हैं, ठीक है। एंड स्किन, ये सारे ऑर्गन्स क्या हैं, they are very very valuable. Cool. फिर एक आखिरी सवाल, आज का आखिरी सवाल देखो, with respect to stem cell therapy answer the following questions. सबसे पहला, what are stem cell? Stem cell का डेफिनेशन लिख दो यहाँ पे। Special type of cell which can give rise to many other types of cells. Cool. How are stem cells preserved? Stem cells को वायल्स में भरकर लिक्विड नाइट्रोजन में रखा जाता है। टेम्परेचर क्या होता है? देखो answer, minus one ninety five degree Celsius. Cool. What are the sources of stem cell? कहां से मिलेंगे हमें? ब्लास्टोसिस्ट एम्ब्रियो में, red bone marrow, blood, adipose connective tissue, ये सारे सोर्सेज हैं। फिर what are the two types of stem cells based on the source? हमने दो टाइप पढ़ी हुई हैं, embryonic stem cell जो हमें एम्ब्रियो से मिलते हैं एंड adult stem cell जो हमें एडल्ट बॉडी में से मिलते हैं। एंड आखिरी सवाल क्या है, give the two uses of stem cell, regenerative therapy, cell therapy and organ transplantation. तो आज की कहानी, आज का मुद्दा, आज का पर्पस यहीं पे हम समाप्त करते हैं। ये पीछे जो डायग्राम है, जो फोटो दिख रहा है, वो किस चीज का है, अगर आपको पता है तो कमेंट में पोस्ट कर देना। आज का लेक्चर अगर आपको सचमुच में पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, SUBSCRIBE करना। हमने आज क्वेश्चन आंसर्स भी किए हैं, तो I hope आपके सारे क्वेश्चन यहीं पर बाय हार्ट हो जाएंगे, लर्न करके हो जाएंगे। And as usual, thank you very much for watching.